नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का autowhizz पे। मेरा नाम है हर्षित और आज हम बात करने वाले हैं Toyota की एक बहुत ही बेहतरीन सब कॉम्पैक्ट SUV की, जो कि RAV4 है। अब यहाँ पे देखिए, हमारे पास कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा बताया जा रहा है कि ये जो Toyota की RAV4 sub compact SUV है, ये इंडिया में आने वाली है। इसे साल 2021 के मिड तक आप इंडिया में देख सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड आज हम थोड़ा सा डिस्कशन करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये जो Toyota RAV4 है, ये डायमेंशन वाइज अगर बात करी जाए तो आपको देखने में लग रही होगी कि हो सकता है ब्रेजा या फिर क्रेटा के ही आसपास वाली हो। तो यहाँ पे एक चीज़ बड़ी नोटिस करने वाली है, Toyota की अर्बन क्रूजर भी इंडिया में आने वाली है। इसके अलावा ये जो RAV4 है, ये भी 2021 मिड तक आ जाएगी। तो ये चीज़ एक बड़ी ही कन्फ्यूजन वाली बनी है कि Toyota की एक, एक ही सेगमेंट में दो गाड़ियाँ आ रही हैं जो कि आपस में ही एक दूसरे को कॉम्पिटिशन देने वाली हैं। तो ये थोड़ा सा एक कन्फ्यूजन वाला पॉइंट बना हुआ है। हालांकि ये हो सकता है ज़रूर, ये जो RAV4 है ये थोड़ा सा प्रीमियम सेगमेंट में जा सकती है, महंगी हो सकती है। तो इस वजह से जो ब्रेजा है या फिर अर्बन क्रूज़र कह सकते हैं, उससे एक कदम ऊपर रहेगी। तो ये तरी ये भी ये दो पॉसिबिलिटीज़ हैं जो कि इस RAV4 के साथ हो सकती हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक चीज़ और एडिशनल बताना चाहूँगा, ये जो Toyota की RAV4 है, फिलहाल इसे कंपनी जो है 2021 के मिड तक इसको CBU unit के तौर पर लाने वाली है, यानी कि कंप्लीटली बिल्ट यूनिट के तौर पर, और वो भी 2500 यूनिट्स के आसपास इसको जो है इंपोर्ट किया जाएगा। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, 2500 यूनिट्स इसलिए रखी जाती हैं क्योंकि इन पर जो है 2500 यूनिट्स तक इंडियन गवर्नमेंट जो है वो टैक्स कंसेशन देता है। तो इस वजह से पहले वो चेक करेंगे कि Toyota RAV4 का जो इसका सेल्स है वो किस तरीके से रहेगा, फिर उसके बाद मेरे ख्याल से अगर इनको समझ में आएगी सेल्स वगैरह सही रहेगी तो इंडिया में प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा, या फिर अगर नहीं भी होगा तो भी इसको CBU unit के तौर पर हो सकता है कंप्लीटली लाया जाए। देखिए, इसके अलावा आपको बताना चाहूँगा इसके प्लेटफॉर्म के बारे में, तो TNGA जो प्लेटफॉर्म है उस पर ये डिज़ाइन और डेवलप की गई है। इसके डायमेंशंस जो फिलहाल ग्लोबल मार्केट में ये बेची जाती है उसके डायमेंशंस हैं 4600 mm लंबी है, 1855 mm चौड़ी है, 1685 mm ऊंची है, और अगर बात करी जाए व्हील बेस की तो वो ऑलमोस्ट 2690 mm का है। तो कुछ इस तरीके से आपको इसके डायमेंशंस देखने को मिल जाएंगे। डायमेंशन वाइज तो यहाँ पे साफ तौर पर देखने में लग रहा है कि ये 4 मीटर से लंबी है, जैसा कि 4600 mm की इसकी लेंथ है। तो हो सकता है कि इंडिया में अगर इसको बनाया जाए आगे चल के तो 4 मीटर से कम की रेंज में इसको लाया जाए, लेकिन अभी फिलहाल तो जो इसकी लेंथ है वो 4600 mm की है। अब देखिए दोस्तों, अगर बात करी जाए इसके लुक्स और स्टाइलिंग के बारे में, तो यहाँ पे मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा है कि जो अर्बन क्रूजर आने वाली है Toyota की, थोड़ा थोड़ा फ्रंट का लुक जो है उसी के जैसा लग रहा है। इसका जो बोनेट वगैरह है फ्रंट का पोर्शन वो एकदम स्ट्रेट आपको देखने को मिल जाएगा। कई गाड़ियों में आपको ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से सारी ही गाड़ियों में थोड़ा सा नीचे की तरफ स्लैंटिंग टाइप को देखने को मिल जाता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा आपको एकदम फ्लैट टाइप का मिलेगा। ये काफ़ी बढ़िया चीज़ लग रही है, ये चीज़ काफ़ी इसको एग्रेसिव और बोल्ड लुक दे रही है। इसके अलावा ग्रिल आप देख सकते हैं किस तरीके की है, और इसके अलावा जो हेडलाइट्स हैं मैंने बताया है कि थोड़ा सा अर्बन क्रूजर में जिस तरीके की आपको मिलेंगी वैसी थोड़ा सा लग रही है मुझे।
तो इस तरीके का आपको डिज़ाइन मिल जाता है, काफ़ी बड़े इसमें व्हील्स भी मिल जाएंगे, इसमें जो अलॉय व्हील्स होने वाले हैं, डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी लग रही है। तो कुछ इस तरीके की आपको Toyota की RAV4 देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों अब देखिए फाइनली अगर बात करी जाए Toyota RAV4 के इसके इंजन से रिलेटेड, तो आपको बताना चाहूँगा जो ग्लोबल मार्केट में Toyota RAV4 बेची जाती है उसमें आपको 2.5 लीटर्स की कैपेसिटी का पेट्रोल हाइब्रिड इंजन देखने को मिलता है, जो कि ऑलमोस्ट 216 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है। काफ़ी ज़्यादा पावरफुल इंजन है। इसके अलावा अगर ट्रांसमिशन की बात करी जाए तो इसमें आपको मिलता है एक CVT ट्रांसमिशन, ये भी काफ़ी बढ़िया है। इसके अलावा देखिए अब फाइनली आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, अगर इंडियन मार्केट में ये लॉन्च होती है जो कि 2021 के मिड तक हो जाने वाली है, तो यहाँ पे डायरेक्ट कंपटीशन जो जीप की कंपस है वो मेरे ख्याल से इसका सीधा डायरेक्ट कंपटीशन होने वाला है, क्योंकि वो एक ज़्यादा प्रीमियम कॉम्पैक्ट SUV है। इसके अलावा अगर बात करी जाए उसमें फीचर्स भी काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं, तो मेरे ख्याल से वही जो है इसका डायरेक्ट कॉम्पिटिशन होने वाला है। अब देखिए दोस्तों वीडियो के फाइनल पार्ट में आपको बताना चाहूँगा इसके प्राइस से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे देखिए ये जो प्राइस रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं बता रहा हूँ ये मेरा ऐसा मानना है, ऐसा अभी एक्सपेक्टेड है, फिलहाल ऐसा कंफर्म कोई इसके बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। तो देखिए मुझे ऐसा लगता है कि पर्सनली ये जो Toyota की RAV4 है ये कम से कम 20 से 25 लाख रुपए के आसपास की रेंज में जो है वो इंडिया में लॉन्च होगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रही है। डिज़ाइन वाइज भी अगर बात करिए, इसके अलावा अगर इंटीरियर वाइज भी बात करिए तो ओवरऑल काफ़ी प्रीमियम लग रही है और मुझे लगता है कि ये 20 से 25 लाख की रेंज में आ सकती है, या फिर अगर कहें हो सकता है 18 लाख के आसपास या 19 लाख के भी आसपास आ सकती है, तो इस रेंज में ही ये आने वाली है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ Toyota RAV4 के बारे में जो हमारे पास नई इन्फॉर्मेशन आई है कि ये इंडिया में आने वाली है 2021 के मिड तक, वो शेयर करी, इसके ट्रांसमिशन के बारे में बताया, इंजन के बारे में बताया, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करी, डायमेंशंस के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन बताई। अब आप दोस्तों मुझे बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं Toyota RAV4 के बारे में। मुझे तो पर्सनली ये गाड़ी काफ़ी अच्छी लग रही है, हालांकि इसका प्राइस जाहिर सी बात है ज़्यादा ही होगा, लेकिन फ़िलहाल मुझे तो ये गाड़ी अच्छी लग रही है। आप लोग मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लग रही है आपको ये गाड़ी। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है या फिर सजेशन है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ये भी ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों देखिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए finally at last, thank you for watching, drive safe and until next video, good bye.